नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश में शीत लहर का प्रकोप तो लगातार उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाएं चलेगी और मौसम विभाग की माने तो 45 जिलों में 10 से डिग्री से नीचे तापमान आ चुका है, यानी कि पूरे मध्य प्रदेश में हमें भारी ठंड को लेकर और दोस्तों शीत लहर चलने और बर्फ वाली ठंड को लेकर अलर्ट पर अलर्ट जारी किया गया है। तो कैसा रहेगा पूरे के पूरे मध्य प्रदेश का मौसम, आपके यहाँ पर कितना मौसम में परिवर्तन होगा, क्या बारिश होगी, क्या भारी ठंड पड़ेगी, एकदम सही जानकारी, सटीक जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप भी दोस्तों मध्य प्रदेश के जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम समेत किसी भी जिले, गांव या शहर में रहते पूरे के पूरे मध्य प्रदेश के, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की लेटेस्ट और ताज़ा जानकारी के मुताबिक पूरे मध्य प्रदेश में मौसम बदल रहा है। कड़ाके की ठंड पड़ रही है विभिन्न इलाकों पर दोस्तों भारी ठंड को लेकर स्कूल और जो है कॉलेज का टाइमिंग तक चेंज कर दिया है। मध्य प्रदेश में इन दिनों कड़ाके की कोहरे वाली ठंड देखने को मिल रही है, खास करके जबलपुर, छतरपुर, शहडोल, उज्जैन, खंडवा और छिंदवाड़ा में भारी ठंड का प्रकोप काफी अधिक है और यहाँ पर मौसम में भारी से भारी परिवर्तन भी हमें देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग की माने तो पिछले 24 घंटों के दौरान दोस्तों ग्वालियर, चंबल, सागर, रीवा संभाग के जिलों में न्यूनतम तापमान में काफी नमी कमी जो है दर्ज की गई है। नर्मदापुरम, इंदौर व उज्जैन संभाग के जिलों में न्यूनतम तापमान में कुछ बढ़ोतरी हुई है। भोपाल संभाग के जिलों में तापमान में विशेष परिवर्तन नहीं हुआ और राजधानी में न्यूनतम तापमान 7.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो कि काफी ठंडा है। और मौसम विभाग की माने तो वर्तमान में पश्चिम विक्षोभ अफगानिस्तान और इसके आसपास बना हुआ इसी प्रणाली की वजह से उत्तर भारत में प्रवेश करने की संभावना और इसके असर से दोस्तों उत्तर भारत के पहाड़ों पर एक बार फिर से बर्फबारी होगी और पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से हवाओं का रुख बदलने के कारण मध्य प्रदेश में तापमान में कुछ बढ़ोतरी हो सकती है। लेटेस्ट जानकारी के मुताबिक ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया भारी ठंड को लेकर और चौदह ऐसे जिले जहां पर भारी ठंड को लेकर और जो है ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो शीतलहर का प्रकोप है, भारी से भारी मौसम में परिवर्तन होगा और यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों दिसंबर की अपेक्षा जो है इस महीने कड़ाके की ठंड पड़ रही है पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में। लगातार कोहरा बढ़ता जा रहा है और सुबह के समय आसपास के जिलों में कोहरा काफी अधिक है। कल रात का न्यूनतम तापमान 7.3 डिग्री के करीब रिकॉर्ड किया गया और दोस्तों बताया जा रहा है कि लगातार जो है मौसम में बदलाव और कई जगहों पर भारी से भारी ठंड का प्रकोप है। इसका कारण यह है कि पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी की वजह से दोस्तों मैदानी इलाकों पर जो है यह असर देखने को मिल रहा है। ठंड के कारण स्कूल भी दोस्तों जो है कई जगहों पर बंद है तो कई जगहों पर समय सीमा में बदलाव किया गया है क्योंकि भारी ठंड के कारण छोटे बच्चों को दोस्तों काफी दिक्कत हो सकती है। वहीं मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर दस जनवरी तक जो है आठवीं तक के सभी निजी स्कूलों और सरकारी स्कूलों में छुट्टी के आदेश दिए गए। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों पर ग्वालियर, खजुराहो में रात के तापमान काफी ज्यादा जगहों पर अनेक इलाकों पर भारी ठंड के साथ रिकॉर्ड किया गया। दतिया, खजुराहो और ग्वालियर में भारी ठंड का प्रकोप है। भोपाल, इंदौर, जबलपुर में भी लगभग काफी ज्यादा तापमान में गिरावट आई है और अगले बहत्तर घंटों के दौरान दोस्तों ठंड से राहत मिलने के आसार बिल्कुल भी नहीं है।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि भोपाल, शिवपुरी, उज्जैन, रतलाम, गुना, छिंदवाड़ा, छतरपुर, नरसिंहपुर, रीवा, सागर, उमरिया और सिवनी में दोस्तों जो है कोल्ड डे को लेकर अलर्ट है, यानी कि पिछले 24 घंटों से ही यहाँ पर शीतलहर का अलर्ट है और कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। खास करके यातायात में दोस्तों भारी से भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है ठंड के कारण। और यहाँ पर दोस्तों भोपाल में मध्यम से घना कोहरा है, गुना, ग्वालियर, जबलपुर, छतरपुर, सागर और बालाघाट जिलों में हल्के से मध्यम, दतिया और छतरपुर जिले में शीतलहर का प्रकोप है और धार, खंडवा, छिंदवाड़ा और दतिया जिलों में तीव्र शीतल दिन देखने को मिल सकता है, जबकि गुना, ग्वालियर, सागर, छतरपुर, नरसिंहपुर, सिवनी, उमरिया, रीवा, उज्जैन, रतलाम, इंदौर और भोपाल में काफी ज्यादा जगहों पर शीतल दिन और कोल्ड डे रहने के आसार है। मौसम विभाग के मुताबिक रीवा, सागर, भोपाल, ग्वालियर और चंबल और नर्मदापुरम संभाग और अनूपपुर, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, बालाघाट, नीमच, खंडवा, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम और बुरहानपुर जिलों में मध्यम से घना कोहरा रहेगा। वहीं छतरपुर, ग्वालियर और दतिया जिलों में कहीं कहीं पर शीतलहर चलने को लेकर अलर्ट है और ग्वालियर, चंबल संभाग और रीवा, उमरिया, जबलपुर, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, नीमच, मंदसौर, रायसेन, भोपाल, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन और देवास जिलों में कुछ स्थानों पर शीतलहर को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया और भारी से भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। मौसम में परिवर्तन होगा, ठंड बढ़ने के आसार है और यहाँ पर अनेक इलाकों पर, विभिन्न इलाकों पर मौसम में परिवर्तन देखने को मिलेगा। वही दोस्तों यहाँ पर एक एक जिले की बात की जाए तो मैं आप सभी को बता दूं, सबसे पहले बात करें जबलपुर की तो रात के समय छः सात के करीब तापमान जाएगा, वह दिन के समय 22, 23 और 24 के करीब और भारी ठंड का प्रकोप देखने को मिलेगा। कटनी की बात की जाए तो 6, 7, 8 के करीब रात के समय, दिन में 21, 22 के करीब और भारी मौसम में बदलाव और ठंड का प्रकोप बढ़ेगा। भोपाल की बात की जाए तो 7, 8, 9, 10 के करीब रात के समय, दिन में 22, 23 और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। सीधी की बात की जाए तो 6, 7, 8 के करीब रात के समय, दिन में 19, 20, 21, 22 और भारी ठंड का प्रकोप और लगातार उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बड़वानी की बात की जाए तो चौदह, पंद्रह, सोलह रात के समय, दिन में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस के करीब और भारी ठंड का प्रकोप है। ग्वालियर की बात की जाए तीन, चार, पाँच रात के समय, दिन में सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। धार की बात किया तो बारह, तेरह, चौदह रात के समय, दिन में चौबीस, पच्चीस और भारी ठंड का प्रकोप है। उज्जैन की बात किया तो आठ, नौ, दस, ग्यारह रात के समय, दिन में बाईस, तेईस, चौबीस के करीब और भारी ठंड का प्रकोप है। हरदा की बात की जाए तो दस, बारह रात के समय, दिन में चौबीस, पच्चीस और भारी ठंड का प्रकोप है। शिवपुरी की बात की जाए तो चार, पाँच, छह रात के समय, दिन में उन्नीस, बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। मंदसौर की बात किया तो नौ, दस, ग्यारह रात के समय, दिन में तेईस, चौबीस और भारी ठंड का प्रकोप है। रायसेन की बात की जाए तो छह, सात रात के समय तो दिन में बाईस, तेईस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। शाजापुर की बात की जाए तो छह, सात रात के समय, दिन में तेईस, चौबीस और भारी ठंड का प्रकोप है। विदिशा की बात की जाए तो चार, पाँच, छह रात के समय, दिन में बाईस, तेईस और भारी ठंड का प्रकोप और लगातार उतार चढ़ाव जारी रहेगा। वही दोस्तों यहाँ पर श्योपुर की बात की जाए तो यहाँ पर भी मौसम में बदलाव और काफी ज्यादा ठंड का प्रकोप है। अशोकनगर में चार, पाँच, छह रात के समय, दिन में उन्नीस, बीस, इक्कीस और भारी ठंड का प्रकोप, तेज हवाएं चलेगी और यहाँ पर लगातार उतार चढ़ाव जारी और ठंड का प्रकोप बढ़ने के आसार है। वही दोस्तों यहाँ पर सतना की बात की जाए तो सतना में छह, सात, आठ रात के समय तो दिन में बीस, इक्कीस, बाईस के करीब और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। गुना की बात की जाए तो चार, पाँच, छह रात के समय, दिन में इक्कीस, बाईस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। खंडवा की बात की जाए तो बारह, तेरह, चौदह रात के समय, दिन में छब्बीस, सत्ताईस और भारी ठंड का प्रकोप है। डिंडोरी की बात की जाए तो छह, सात, आठ, नौ रात के समय तो दिन में इक्कीस, बाईस, छब्बीस, सत्ताईस और भारी ठंड का प्रकोप है। होशंगाबाद की बात की जाए तो आठ, नौ, दस, ग्यारह रात के समय तो दिन में तेईस चौबीस और भारी ठंड का प्रकोप है। सिंगरौली में छः सात आठ रात के समय तो दिन में अठारह उन्नीस बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। उमरिया में छः सात आठ नौ रात के समय दिन में इक्कीस बाईस और भारी ठंड का प्रकोप है। रतलाम में दस ग्यारह बारह रात के समय तो दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। राजगढ़ में छः सात आठ नौ रात के समय दिन में बाईस तेईस और भारी ठंड का प्रकोप है। देवास की बात की जाए तो आठ नौ दस ग्यारह रात के समय तो दिन में तेईस चौबीस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। छतरपुर में पाँच छः सात आठ नौ रात के समय दिन में उन्नीस बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। अलीराजपुर में चौदह पंद्रह सोलह रात के समय तो दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। बुरहानपुर की बात की जाए तो दोस्तों चौदह पंद्रह सोलह सत्रह रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। वहीं भिंड की बात की जाए तो तीन चार पाँच के करीब रात के समय तापमान जा रहा है। दिन में सत्रह अठारह और बादलों की वजह से तेज हवाएं चलेगी। सागर की बात की जाए तो पाँच छः सात रात के समय दिन में बीस इक्कीस बाईस और भारी ठंड का प्रकोप है। नीमच की बात की जाए तो आठ नौ दस ग्यारह रात के समय दिन में इक्कीस बाईस तेईस और भारी ठंड का प्रकोप है। वही दोस्तों यहाँ पर दतिया की बात की जाए तो दतिया में चार पाँच छः रात के समय तो दिन में अठारह उन्नीस बीस भारी ठंड का प्रकोप है। पन्ना की बात की जाए तो पाँच छः सात रात के समय दिन में अठारह उन्नीस बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। सीहोर की बात की जाए तो आठ नौ दस ग्यारह रात के समय दिन में बाईस तेईस और भारी ठंड का प्रकोप है। रेवा की बात की जाए तो छः सात आठ नौ रात के समय दिन में उन्नीस बीस इक्कीस और भारी ठंड का प्रकोप है। वही दोस्तों सिवनी की बात की जाए तो नौ दस ग्यारह बारह रात के समय तो दिन में बाईस तेईस और भारी ठंड का प्रकोप और लगातार उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाएं चल सकती है। शहडोल की बात की जाए तो छः सात आठ नौ रात के समय दिन में इक्कीस बाईस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। दमोह की बात की जाए तो पाँच छः सात आठ रात के समय दिन में इक्कीस बाईस और भारी ठंड का प्रकोप है। वही दोस्तों यहाँ पर टीकमगढ़ में भारी ठंड का प्रकोप है, लगातार उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाएं चल सकती है। झाबुआ की बात की जाए तो झाबुआ में तेरह चौदह पंद्रह सोलह रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस और भारी ठंड का प्रकोप है। और ये वही दोस्तों इंदौर की बात की जाए तो बारह तेरह रात के समय दिन में तेईस चौबीस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। मुरैना की बात की जाए तो तीन चार पाँच रात के समय दिन में सोलह सत्रह अठारह और भारी ठंड का प्रकोप है। नरसिंहपुर की बात की जाए तो छह सात आठ रात के समय दिन में बाईस तेईस और भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। बालाघाट की बात की जाए तो नौ दस ग्यारह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस और भारी ठंड का प्रकोप है। मंडला की बात की जाए तो सात आठ नौ रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस और भारी ठंड का प्रकोप है। छिंदवाड़ा की बात की जाए तो आठ नौ दस ग्यारह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस और भारी ठंड का प्रकोप है। बैतूल की बात की जाए तो नौ दस ग्यारह रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस और भारी ठंड का प्रकोप है। अनूपपुर में छह सात आठ नौ रात के समय दिन में इक्कीस बाईस और भारी ठंड का प्रकोप है। आगर में भी भारी ठंड का प्रकोप रहेगा। निवाड़ी में भारी ठंड का प्रकोप देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर तेज हवाएं चल रही है और लगातार उतार चढ़ाव जारी और ठंड का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। और मौसम विभाग की माने तो मध्य प्रदेश में लगातार उतार चढ़ाव जारी और ठंड का प्रकोप और भी ज्यादा बढ़ेगा। अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं और आपके यहाँ पर मौसम कैसा है, क्या आपके यहाँ पर भी अभी भी भारी ठंड का प्रकोप है या आपके यहाँ पर दोस्तों ठंड थोड़ी कम हुई या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।